हेलो क्लास, आज के लेक्चर में हम सीखेंगे इन सर्कल ऑफ ट्रायंगल और circum circle of triangle. In circle, पहले हम बात करते हैं इन सर्कल। तो किसी भी ट्रायंगल के लिए, जैसे मान लेते हैं ये एक ट्रायंगल ले लिया हमने, किसी भी ट्रायंगल के लिए एक ऐसा सर्कल जो ट्रायंगल के तीनों साइड को टच करे उसे हम इन सर्कल कहेंगे। तो सर्कल के तीनों साइड को टच करे तो कुछ इस तरह से ये ऐसा कोई एक सर्कल बने जो ट्रायंगल के तीनों साइड को टच करे तो उसे हम क्या कहते हैं, इन सर्कल कहते हैं। और उस सर्कल का जो सेंटर होता है, तो ये जो सर्कल है ये सर्कल कहलाता है इन सर्कल, और इसका ये जो सेंटर है इस सेंटर को हम कहते हैं इन सेंटर। ठीक है, तो इन सर्कल और उसका सेंटर इन सेंटर। अब ये हम इन सर्कल और इन सेंटर हम ड्रॉ कैसे करें, इन सर्कल कैसे ड्रॉ करें, मेनली सर्कल का सेंटर मिलेगा तभी तो हम उसका इनसाइड ड्रॉ कर पाएंगे। तो यहाँ पर इसे ड्रॉ करने के लिए हम क्या करेंगे, आपको ट्रायंगल पहले ड्रॉ करना है तो ट्रायंगल कैसे ड्रॉ करेंगे ये आप सब जानते हैं, how to draw the triangle. ठीक है, अब हमें इसका अगर इन सर्कल ड्रॉ करना है तो हमें दो साइड या किसी भी एक एंगल का हम कहें, पहले एंगल बी ले लेते हैं, हमें एंगल बी का एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करना होगा। अब एंगल बाइसेक्टर कैसे ड्रॉ करते हैं तो उसके लिए हम राउंडर लेंगे, राउंडर की टिप को यहाँ पर बी पे रखेंगे और एक सुटेबल डिस्टेंस राउंडर में लेकर हम एक आर्क कट करेंगे। ये इस तरह से आपका एक आर्क कट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आर्क कट करेंगे तो कुछ ऐसा आर्क कट होगा, राइट। अब क्या करना है, तो आपने क्या किया, बी पे सेंटर को रखकर आपने एक आर्क कट कर दिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इस आर्क ने ट्रायंगल के दो साइड्स को कट किया है, एक तो यहाँ पर कट किया है, एक तो यहाँ पर कट किया है। तो हमें करना क्या है, हमें अब ये पॉइंट को सेंटर कंसिडर करना है और अब आर्क का लेंथ हम थोड़ा सा एडजस्ट करना चाहें तो कर सकते हैं, एक बार कर सकते हैं। जनरली हमें एडजस्ट करना चाहिए। यहाँ पर जो हमने आर्क बनाया था ये काफ़ी छोटा होता है, ठीक है। फिर हम अब यहाँ से और यहाँ से ये दोनों पॉइंट से जहाँ पर कट किया है दोनों पॉइंट से फिर हम आर्क ड्रॉ करेंगे, दो आर्क ड्रॉ करेंगे, लेकिन अब हम एक रेडियस जो भी डिसाइड करेंगे वो उसे चेंज नहीं करेंगे। तो हमने हमारे राउंडर को थोड़ा सा और फैलाया, ओके, जिससे अब रेडियस थोड़ा सा बढ़ गया और फिर हमने एक आर्क ड्रॉ कर दिया। तो ये यहाँ से जब आर्क ड्रॉ करेंगे तो ये कुछ इस तरह से ये आर्क ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है।
फिर हम ये वाला सेंटर पकड़ेंगे, यहाँ पर ये जो दूसरा पॉइंट है, और यहाँ से भी आर्क ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ से आर्क ड्रॉ करेंगे तो वो आर्क कुछ इस तरह से होगा। ओके, तो यहाँ पर ये जो दो आर्क हैं, ये दोनों आर्क एक दूसरे को कट कर रहे हैं। तो जहाँ पर कट कर रहे हैं वो पॉइंट और ये पॉइंट बी को हम इस तरह से ज्वाइंट कर देंगे, ठीक है। ये ज्वाइंट कर दिया, तो ये ज्वाइंट कर दिया तो ये जो हमको लाइन मिलती है इसे हम कहते हैं एंगल बाइसेक्टर। आप एंगल बाइसेक्टर के लिए यूट्यूब में टाइप कीजिए angle bisector, how to draw angle bisector, आपको वीडियो मिल जाएगा एंगल बाइसेक्टर कैसे ड्रॉ करना है। वैसे यहाँ पर मैंने आपको बता तो दिया कि एंगल बाइसेक्टर कैसे ड्रॉ करना है। फिर इसी तरह से हम ये कोई दूसरा पॉइंट ले लेते हैं, जैसे ए ले लेते हैं या फिर सी ले लेते हैं। चलिए सी ले लेते हैं। सी को सेंटर कंसिडर करते हुए हम वापस से क्या करेंगे, एक आर्क ड्रॉ करेंगे। तो ये आर्क इसको इस तरह से कट कर देगा, मान लेते हैं कट कर दिया, ठीक है। फिर वापस से हम यहाँ पर ये एक पॉइंट और ये एक पॉइंट मिल गया, इनको कंसिडर करके फिर हम आर्क ड्रॉ करेंगे, दो आर्क ड्रॉ करेंगे। अब हम थोड़ा सा रेडियस को बढ़ा लेते हैं और आर्क ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ से सेंटर कंसिडर करके करेंगे तो ये आर्क कुछ इस तरह से बनेगा, यहाँ से करेंगे तो ये आर्क कुछ इसको इस तरह से कट कर रहा होगा, ठीक है। तो अब ये पॉइंट और ये पॉइंट को, ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है इसको ज्वाइंट करते हुए आगे बढ़ेंगे, तो आगे बढ़ेंगे तो ये एक दूसरे को जहाँ पर इंटरसेक्ट करता है, ओके, उस पॉइंट को हम इन सेंटर कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, इन सेंटर। अब ये इन सेंटर मिल गया, तो इसे सेंटर कंसिडर करते हुए यहाँ से अगर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया और इसे रेडियस ले लिया, ये डिस्टेंस को रेडियस ले लिया, और एक अगर सर्कल हमने ड्रॉ किया तो वो सर्कल क्या होगा, वो सर्कल इस तरह से ट्रायंगल के तीनों साइड को टच करेगा, ऐसे तीनों साइड को टच करेगा। अब यहाँ पर ये होता बड़ा मुश्किल है ड्रॉ करना, तो आपकी ड्राइंग बहुत अच्छी है तो आप बना पाएंगे, लेकिन अगर ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है तो आप देखेंगे कि जब आप इन सर्कल बना रहे हैं तो वो किसी एक साइड को टच करती है, दूसरे साइड को वो थोड़ी सी कट करती होगी, तीसरे साइड को नहीं भी टच करती होगी। तो इस तरह से थोड़ी बहुत दिक्कतें होती हैं। एक एम एम, दो एम एम, दो एम एम तक का अगर गलती आप कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दो से ज़्यादा की अगर गलती कर रहे हैं तो आपको आपकी स्किल को थोड़ा इम्प्रूव करना होगा और फिर वापस से ड्रॉ करना होगा। तो ये कोशिश कीजिए कि आपका एक एम एम, दो एम एम से ज़्यादा गड़बड़ ना हो। अच्छा, अगर हमने यहाँ पर ये सी को सेंटर करने की जगह ए को अगर सेंटर किया होता तो क्या होता, तो भी जो हमारा एंगल बाइसेक्टर होता वो इस पॉइंट से ही पास होता, ये पॉइंट से ही पास होता। तो ये पॉइंट कहलाता है इन सेंटर, ठीक है, डन। इन सर्कल कैसे ड्रॉ करते हैं तो चलिए इसका हम पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर भी देख लेते हैं।
तो चलिए अब यहाँ पर देखिए ये आपको पूरे प्रोसीजर दिखाया हुआ है to construct incircle of the triangle. तो यहाँ पर प्रॉब्लम है कि construct triangle P Q R, P Q six centimetre, angle Q thirty five centimetre, Q R five point five centimetre and draw the incircle. तो यहाँ पर दो चीज़ें हो गई, एक तो पहले आपको ट्रायंगल ड्रॉ करना है और फिर उसका इन सर्कल। तो एक रफ डायग्राम ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पर पी क्यू आर ये एक रफ डायग्राम लिया जिसमें आपने मार्क किया कि पी क्यू सिक्स है, एंगल क्यू आपका 65 डिग्री है, तो 65 डिग्री पे ये एंगल क्यू ड्रॉ कर लिया आपने और क्यू आर का लेंथ 5.5 है और फिर इन सर्कल ड्रॉ करना है। तो पहले तो ट्रायंगल ड्रॉ करना है। ट्रायंगल कैसे ड्रॉ करना है ये आपको पता है। पी क्यू ड्रॉ करेंगे six centimetre, 65 degree angle पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे और फिर राउंडर को यूज़ करके उस लाइन पे 5.5 सेंटीमीटर का एक कट करेंगे, तो वो कट जो होगा वो आपका पॉइंट are हो जाएगा और फिर आर और पी को ज्वाइंट कर देंगे। तो आपने triangle P Q R draw कर लिया। फिर अब हमें क्या करना है, अभी हमें दो एंगल का बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। सो सेकेंड स्टेप है draw the bisector of any two angle of the triangle. तो बाइसेक्टर कैसे ड्रॉ करना है अभी हमने सीखा था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले तो ट्रायंगल ड्रॉ करते समय इन्होंने पी क्यू ड्रॉ किया सिक्स सेंटीमीटर, फिर एंगल 65 डिग्री ड्रॉ किया, ये ऐसे आगे एक्सटेंड हो रहा है, और फिर 5.5 सेंटीमीटर का एक आर्क लेके कट किया ये लाइन को, यहाँ पर कट कर रहा है तो इसे आर नाम देके इसे और पी को ज्वाइन कर दिया। अब हमने पी और क्यू का एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ किया। अब एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करने के लिए देखिए हमने पी को सेंटर लेते हुए एक आर्क ड्रॉ किया। अब कुछ लोग ये आर्क जो ड्रॉ किया है इस आर्क के लेंथ को कुछ छेड़छाड़ नहीं करते हैं, एज it is रखते हैं, और फिर ये दोनों पॉइंट को कंसिडर करते हुए फिर दो आर्क बनाते हैं। वो दो आर्क जहाँ पर कट करते हैं वो पॉइंट और पी पॉइंट को ज्वाइंट करते हुए एक रे आप खींचेंगे तो आपका एंगल बाइसेक्टर हो जाएगा। तो यहाँ पर एंगल पी का एंगल बाइसेक्टर बनाया और इसी तरह से एंगल क्यू का एंगल बाइसेक्टर बनाया। ये दोनों जाकर आई पर मीट करते हैं। सो जहाँ पर मीट किए उसको हमने क्या नाम दे दिया, आई नाम दे दिया। फिर आई से हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, आई से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया। तो आपके पास ज्योमेट्री बॉक्स में परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के लिए सेट स्क्वायर होते हैं, आप सेट स्क्वायर को यूज़ करके ड्रॉ कर सकते हैं, या फिर आपने अगर सीखा है कि किसी एक्सटर्नल पॉइंट से कैसे परपेंडिकुलर ड्रॉ करना होता है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जैसे सपोज़ ये पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है तो फिर से हम सर्कल राउंडर लेंगे, राउंडर को यहाँ पर रखेंगे और एक सुटेबल रेडियस को लेकर ये जो सेगमेंट है पी क्यू इसको दो जगह पे कट लगाएंगे, दो जगह पे कट हो गया। फिर उसके बाद में यहाँ पर हम सेंटर कंसिडर करते हुए इस तरफ दूसरी तरफ एक कट मारेंगे, ऐसे ही यहाँ से इधर एक कट मारेंगे, जहाँ पर ये मिल गए यहाँ से इसको ऐसे ज्वाइंट कर देंगे तो ये आपका इसके ऊपर परपेंडिकुलर हो गया। और फिर ये आई से एम तक का डिस्टेंस रेडियस कंसिडर करके हम एक सर्कल ड्रॉ कर लेंगे।
सो आई से एम अगर ये रेडियस कंसिडर करके एक सर्कल ड्रॉ करते हैं तो वो जो सर्कल होगा वो सर्कल आपका इन सर्कल हो जाएगा और ये जो पॉइंट आई है ये आपका इन सेंटर होगा। तो इन सेंटर को हम जनरली आई से ही डिनोट करते हैं। In centre is denoted by I. चलिए, तो ये हो गई कहानी इन सर्कल की। अब बात कर लेते हैं सरकम सर्कल की। तो सरकम सर्कल के लिए यहाँ पर ये एक ट्रायंगल ले लेते हैं और ये ट्रायंगल का हमें सरकम सर्कल ड्रॉ करना है। तो अब सरकम सर्कल का मतलब होता है एक ऐसा सर्कल जो ये वर्टेक्स ए, वर्टेक्स बी और वर्टेक्स सी को टच करे। तो वो जो सर्कल होता है वो सर्कल कुछ इस तरह से होगा, ये ऐसे सर्कल। ओके, तो सर्कल कुछ मज़ेदार नहीं है, फिर से ड्रॉ करते हैं। ऐसा कुछ आपका सर्कल ड्रॉ होगा। तो ये जो सर्कल है इसे हम कहते हैं सरकम सर्कल और इसका जो सेंटर होता है उसे हम कहते हैं सरकम सेंटर। तो ये सरकम सेंटर, ठीक है। तो ये जो सरकम सर्कल है इसे कैसे बनाना है, तो इसे बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हम किसी दो साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। जैसे साइड ए बी है तो ए बी का हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करते हैं। तो ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कुछ इस तरह से। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के लिए क्या करते हैं, तो यहाँ पर क्या करेंगे, ए बी का हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है तो पॉइंट ए कंसिडर करेंगे राउंडर की हेल्प से। डिस्टेंस ए बी के हाफ से ज़्यादा होना चाहिए और उतना रेडियस कंसिडर करते हुए एक आर्क हमारा इस तरफ लगेगा ए बी के एक साइड और दूसरा आर्क हमारा ए बी के दूसरे साइड लगेगा। इसी तरह से बी को सेंटर कंसिडर करते हुए हम ये जो आर्क है इसको कट करेंगे। तो यहाँ पर ये आर्क लगा, यहाँ से इसको वापस से हमने कट किया तो कुछ ये इस तरह से आर्क गया, ये इसको कट किया। तो ये जो दो पॉइंट मिल रहे हैं जहाँ पर कट हो रहा है, ये दोनों पॉइंट को हम क्या करेंगे, ज्वाइंट कर देंगे। तो यहाँ पर ये आ, थोड़ा सा गड़बड़ मैंने ड्रॉ किया है, ओके। तो यहाँ पर क्या होता है, इस तरह से आर्क ड्रॉ करके आप जब ड्रॉ करेंगे तो ये इसके सेंटर से, मिड पॉइंट से पास होते हुए इस तरह से ये आपको एक लाइन मिल जाएगी। तो ये मिड पॉइंट से पास होती है, 90 डिग्री होता है। इसी तरह से जैसे ए बी का हमने बनाया वैसे ही हम बी सी का भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। तो ये बी सी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो गया। जहाँ पर ये दोनों बाइसेक्टर एक दूसरे को मीट करते हैं वो आपका सरकम सेंटर होगा। फिर ये पॉइंट सेंटर कंसिडर करके ये बी से लेके ये डिस्टेंस तक का हम रेडियस ले लेंगे और एक सर्कल ड्रॉ करेंगे। तो वो जो सर्कल ड्रॉ करेंगे वो वर्टेक्स ए, बी और सी तीनों से पास होगा। अब यहाँ पर आपका जो सर्कल होगा वो मोर और लेस ए, बी, सी तीनों से पास हो जाएगा। जैसे इन सर्कल में आपको ड्रॉ करने में प्रॉब्लम होती है, वैसे यहाँ सरकम सर्कल में ड्रॉ करने में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप तीसरे साइड का भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे तो वो ये सरकम सेंटर से ही पास होगा। तो तीनों जो सरकम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं ट्रायंगल के, वो एक पॉइंट से पास होते हैं और उस पॉइंट को हम सरकम सेंटर कहते हैं। इसी तरह से ट्रायंगल के अगर एंगल बाइसेक्टर्स को हम ड्रॉ करेंगे तो वो एक पॉइंट से पास होते हैं, उसे हम इन सेंटर कहते हैं। तो इस तरह से सरकम सर्कल आप ड्रॉ कर सकते हैं। चलिए इसे भी एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम लिया हमने, construct triangle D E F. एक ट्रायंगल ड्रॉ करना है हमें, डी ई एफ ट्रायंगल ड्रॉ करना है। डी ई की वैल्यू 4.2 है, D E 4.2, angle D 60 degree, angle E 70 degree और ड्रॉ करना है सरकम सर्कल। ओके, तो अगेन जब भी आप प्रॉब्लम को ड्रॉ करें पहले आप एक रफ डायग्राम ड्रॉ करें। तो रफ डायग्राम में एक सिंपल सा अपना ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया और जो इन्फॉर्मेशन दी है वो सारी इन्फॉर्मेशन लिख दी। तो इससे होता क्या है कि आपको ट्रायंगल ड्रॉ करने में काफ़ी आसानी हो जाती है। जैसे यहाँ पर जब मैंने इन्फॉर्मेशन लिख दी तो मुझे पता है डी एफ 4.2 ड्रॉ कर लेंगे और फिर यहाँ पर डी पे 60 डिग्री एंगल, ई पे 70 डिग्री एंगल ड्रॉ करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमें पॉइंट एफ मिल जाएगा। तो आपने triangle D E F draw कर लिया। यहाँ पर देखिए ट्रायंगल डी ई एफ आपका ड्रॉ हो गया। अब इसके बाद में मैंने कहा कि दो साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। तो जैसे यहाँ पर डी ई साइड लिया, डी ई साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर रहे हैं। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के लिए डी को सेंटर कंसिडर करके आप एक आर्क ऊपर बनाते हैं, फिर एक आर्क नीचे बनाते हैं। इसी तरह से ई को सेंटर कंसिडर करते हुए आप रेडियस को चेंज नहीं करेंगे, जो रेडियस आपने डी को कंसिडर करते हुए लिया है वही रेडियस आप रखेंगे, ई पे रखेंगे और ई पे रखेंगे, फिर एक आर्क ड्रॉ करेंगे तो कुछ इस तरह से और ये इस तरह से। तो ये मैंने थोड़ा सा आपको जो दिखाया वो गलत था कि अगर मैं डी को कंसिडर करता हूँ सर्कल का सेंटर तो मेरा आर्क ये ऐसा जाता है और यहाँ पर ये ऐसा जाता है। फिर ई को कंसिडर करेंगे तो आर्क ऐसा जाएगा और ऐसा जाएगा क्योंकि ई मेरा सेंटर है। तो ये जो दो पॉइंट है इनको ज्वाइन किया हमने तो ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना। इसी तरह से ये ई एफ, तो ई एफ में ई को सेंटर किया, कंसिडर किया और ई एफ के एक तरफ हमने आर्क ड्रॉ किया, दूसरी तरफ आर्क ड्रॉ किया, फिर एफ पे रखा, वही सेम रेडियस लेते हुए इस आर्क को कट करते हुए ये आर्क ड्रॉ कर दिए और फिर इनको ज्वाइन कर दिया। तो ये जहाँ पर मीट कर रहे हैं वो पॉइंट आपका क्या होगा, वो पॉइंट आपका सरकम सेंटर हो जाएगा। फिर आपको एक बार सरकम सेंटर मिल गया तो आप उसको सेंटर कंसिडर करिए और फिर उससे डी को ज्वाइन कीजिए, ये आपका रेडियस हो गया। या फिर देखिए सी से एफ को ज्वाइन किया, ये आपका रेडियस हो गया। फिर ये रेडियस लेके आप एक सर्कल ड्रॉ कर दीजिए, ये आपका सरकम सर्कल हो जाएगा। तो ये आपने देखा कि किस तरह से सरकम सर्कल आप ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जो दो एग्जाम्पल हैं, पहले ये दो एग्जाम्पल्स को आपको करना है सॉल्व।
इसलिए करना है कि ये सॉल्यूशन दिया हुआ है यहाँ पर और आप कहीं कुछ गलती करेंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और कुछ एक्सरसाइज के प्रॉब्लम देखते हैं। ओके, सो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि construct triangle ABC, angle B hundred दिया है, बी सी 6.4 दिया है, सी 50 दिया है और आपको इसका एनसर्कल ड्रॉ करना है। तो पहला पहला क्या काम है आपका? पहला आपको एक रफ डायग्राम ड्रॉ करना है, ठीक है। क्या करेंगे आप? एक आप रफ डायग्राम ड्रॉ करेंगे। तो रफ डायग्राम तो रफ डायग्राम में एंगल बी हंड्रेड है, ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। तो एंगल बी सी दिया हुआ है तो उसे मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, ये बी ले लेता हूँ, ये सी ले लेता हूँ। बी हंड्रेड है तो रफ में भी थोड़ा तो एक्यूरेट होना चाहिए ना, तो ये मोर देन नाइन्टी डिग्री, ये आपका हंड्रेड डिग्री हो गया। और एंगल सी फिफ्टी डिग्री, तो यहाँ से ये फिफ्टी डिग्री, तो ये सपोज इस तरह से ये यहाँ पर मिला, तो ये ए बी सी ये आपका एक रफ डायग्राम हो गया। अब इसका इंसर इन सेंटर ड्रॉ करना है तो इन सेंटर के लिए हम क्या करेंगे, बी का एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ कर लेंगे, सी का एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से रफली ड्रॉ कीजिए और ये पॉइंट मार्क कर दीजिए आई, तो ये हो गया आपका रफ डायग्राम। अब इसे फेयर कर लेते हैं। बी सी की वैल्यू 6.4 दी है, तो फेयर में क्या करेंगे, फेयर में हम एक 6.4 का सेगमेंट लेंगे, 6.4 बी सी, फिर हम बी पे 100 डिग्री, तो यहाँ पर ये एक 100 डिग्री की इस तरह से एक आप एक सेगमेंट ड्रॉ कर लेंगे 100 डिग्री पे, तो ये कुछ 100 डिग्री पे ये ऐसा सेगमेंट हो गया आपका। और फिर सी से 50 डिग्री पे, तो 50 डिग्री ये आपका इस तरह से एक्यूट एंगल, तो ये 50 डिग्री पे आपने ड्रॉ कर लिया। तो ये ए बी सी आपने ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया, जहाँ पर ये 100 डिग्री है और ये आपका 50 डिग्री है। अब क्या करना है, बी को सेंटर कंसिडर करते हुए आपको एंगल ए बी सी का एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक सुटेबल रेडियस लेके एक आर्क ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पर हम ये इस तरह से एक आर्क ड्रॉ कर लेते हैं। फिर सी को सेंटर कंसिडर करेंगे, ये पॉइंट को सेंटर कंसिडर करेंगे और ये आप इस तरफ यहाँ पर सी को सेंटर कंसिडर करते हुए एक आर्क ड्रॉ करेंगे। ऐसे ये पॉइंट को सेंटर कंसिडर करते हुए वापस से आर्क ड्रॉ करेंगे। तो जहाँ पर एक दूसरे को कट करेगा वो पॉइंट और ये पॉइंट बी और इसको आप ज्वाइन कर देंगे, ये आपका हो गया एंगल बाइसेक्टर। इसी तरह से सी का एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करने के लिए आपने ये आर्क ड्रॉ किया, फिर ये पॉइंट और ये पॉइंट को कंसिडर करते हुए आपने यहाँ पर ये कुछ आर्क ड्रॉ किया और यहाँ से ये आर्क को कट किया और फिर ये इससे सी से इसे ज्वाइन कर दिया। तो ये कुछ इस तरह से यहाँ पर मीट कर रहा है। ये पॉइंट है आपका आई, इन सेंटर हम कहेंगे। फिर यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। परपेंडिकुलर आपको आता है ड्रॉ करने, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर, करना है। ये सपोज आई एम पॉइंट ले लेते हैं, I am point ले लेते हैं। ये जो I am है, अब इसे रेडियस लेना है, राउंडर में इतना रेडियस लेना है और फिर आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है। तो ये जो सर्कल आप ड्रॉ करेंगे, ये सर्कल क्या होगा, ये सर्कल इस तरह से तीनों साइड को टच करेगा। ओके, तो हम जानते हैं कि एंगल बाइसेक्टर पे जो भी पॉइंट होता है वो बाकी दोनों साइड से इक्वल डिस्टेंस पे होता है। तो यहाँ से ये जो डिस्टेंस है परपेंडिकुलर डिस्टेंस और यहाँ से जो डिस्टेंस है वो सेम होगा। इसी तरह से ये पर्टिकुलर एंगल में ये डिस्टेंस और यहाँ से ये डिस्टेंस सेम होगा। तो इसके लिए अगर मैंने ये रेडियस कंसिडर करते हुए सर्कल ड्रॉ किया है तो वो ट्रायंगल के तीनों साइड को टच करेगा और ये हमारा इन सर्कल कहलाएगा। तो ये हो गया आपका कंस्ट्रक्शन। तो जैसे जैसे स्टेप बाय स्टेप अपने प्रोसीजर किया है वैसे ही आपको अगर स्टेप्स लिखने के लिए आता है तो स्टेप्स लिखना है। जैसे आप लिखेंगे draw B C six point four, at point B draw angle at hundred degree, at point C draw an angle at fifty degree, they intersect at a point, name it as A, then draw the angle bisector of angle B and angle bisector of angle C, where they meet, mark that point as I, then from I draw a perpendicular on BC, mark that point as M. Now take IM as radius and draw a circle. This is your incircle. So this is what steps are. So steps लिखना भी कोई बहुत डिफिकल्ट टास्क नहीं है, आराम से आप स्टेप्स को लिख सकते हैं। चलिए अब आगे दूसरे प्रॉब्लम पे जाते हैं। तो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है, construct triangle PQR such that angle P 70, angle R 50 and angle side QR 7.3 and construct its circumcircle. तो यहाँ पर पहले एक रफ डायग्राम ड्रॉ कर लिया हमने, जहाँ पर एंगल P आपका 70, एंगल R आपका 50 और QR 7.3। तो यहाँ पर हमें QR side दिया है तो हमें Q angle find पता होना चाहिए। तो Q angle पता करने के लिए हम प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे कि angle P plus angle Q plus angle R is equals to 180 degree. Angle P है 70 डिग्री, एंगल R है 50 डिग्री और एंगल Q हमें पता नहीं। तीनों का जो सम है वो 180 degree. 70 plus 50 120 degree plus angle Q is equals to 180. So therefore ये जो एंगल Q है it is 180 degree minus 120 degree is equals to 60 degree. So angle Q, angle Q यहाँ पर हमने फाइंड आउट कर लिया, एंगल Q 60 degree. अब, अब इसका सरकम सर्कल ड्रॉ करना है तो एक सर्कल जो इसके चारों तरफ से इस तरह से जाता है, ये सरकम सर्कल हो गया। तो यहाँ पर जब हम कंस्ट्रक्ट करेंगे तो पहले हम क्यू आर ड्रॉ करेंगे 7.3। तो यहाँ पर ये क्यू आर ड्रॉ कर लेते हैं।
क्यू आर ड्रॉ कर लेते हैं, इसका लेंथ है 7.3। फिर क्यू पे 60 डिग्री का एंगल ड्रॉ कर लेंगे, तो ये 60 डिग्री एंगल हमने ड्रॉ किया। आर पे हम 50 डिग्री का एंगल ड्रॉ कर लेंगे, तो यहाँ पर ये 50 डिग्री का एंगल ड्रॉ किया। प्रोटेक्टर से आप एंगल ड्रॉ कर सकते हैं। अगर एंगल ड्रॉ करने में तकलीफ़ है तो आप देख लीजिए, कोई यूट्यूब पे आपको एक वीडियो मिल जाएगा जहाँ पर आपको ट्रायंगल कैसे बनाना है या एंगल कैसे बनाना है वो दिया होगा। एक बार आपने ट्रायंगल बना लिया तो आपको किसी भी दो साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। तो जैसे क्यू आर का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है तो आप क्यू को सेंटर कंसिडर करेंगे और क्यू को सेंटर कंसिडर करते हुए क्यू आर के अप साइड में एक ऐसे आर्क ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो आप रेडियस कंसिडर कर रहे हैं वो क्यू आर के हाफ से ज़्यादा होना चाहिए। तो ऐसे नहीं कि आप मेजर करके ज़्यादा करिए, ऐसे अंदाजे से आप ज़्यादा ले सकते हैं। तो एक आर्क इस तरफ, एक आर्क इस तरफ, ऐसे ही आर्क को कंसिडर किया तो आर्क को सेंटर कंसिडर किया तो यहाँ पर ये आर्क कट होगा, यहाँ से भी ये कट होगा और इसे फिर हम ज्वाइन कर देंगे। तो ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। इसी तरह से किसी और साइड का, जैसे पी क्यू का भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे तो पी पे आर्क ड्रॉ करेंगे तो पी से आर्क ड्रॉ किया तो ये कुछ इस तरह से होगा, यहाँ पर भी कुछ ये इस तरह से होगा। फिर क्यू को कंसिडर करेंगे तो ये ऐसे इसको कट करेगा, यहाँ से ये इसको ऐसे कट करेगा और फिर इसे हम ज्वाइंट करेंगे तो ये कुछ इस तरह से। तो ये आ, क्योंकि मैं हाथ से कर रहा हूँ थोड़ा सा प्रॉब्लम है, परफेक्ट नहीं बन रहा है, बट जनरली वो उसके सेंटर से पास होगा और उस पर 90 डिग्री होगा, तो वो कुछ इस तरह से आपका बन जाएगा। ये जो पॉइंट है इंटरसेक्शन, ये आपका आई होगा, इन आपका सॉरी आई नहीं, इसे हम क्या कहेंगे, सी कहेंगे, क्योंकि ये सरकम सेंटर है, ये सी होगा। सी को रेडियस कंसिडर करना है और सी पी, आप सी पी ले लो या फिर आप सी क्यू ले लो या फिर आप सी आर ले लो, कुछ भी ले लो, सब लेंथ सेम होंगे। आप ये रेडियस लेके एक सर्कल ड्रॉ करेंगे तो वो जो सर्कल है वो सर्कल आपका जो तीनों पॉइंट है पी क्यू और आर तीनों से पास होगा और ये आपका बन जाएगा इस तरह से सरकम सर्कल। ठीक है, सरकम सर्कल। सेकंड क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है construct triangle X Y Z such that X Y six point seven. तो एक ट्रायंगल हमें ड्रॉ करना है। अब यहाँ पर रफ डायग्राम हमने बना लिया, आ, तीनों साइड दिए हुए तो इजी है ड्रॉ करना। X Y Z, so X Y की value six point seven, Y Z, Y Z की वैल्यू 5.8 और एक्स जेड, एक्स जेड की वैल्यू 6.9। ये हमने ड्रॉ कर लिया। फिर हमें इसका इन सर्कल ड्रॉ करना है। तो इन सर्कल मतलब यहाँ पर कोई भी दो एंगल का हम एंगल बाइसेक्टर ले लेंगे। तो यहाँ पर ये इसका एंगल बाइसेक्टर ले लिया, वाई का एंगल बाइसेक्टर ले लिया। ये जो पॉइंट है ये आपका आई होगा, इसको सेंटर कंसिडर करके एक सर्कल ड्रॉ करेंगे तो वो जो सर्कल होगा वो सर्कल आपका क्या होगा, इन सर्कल होगा। तो ठीक है, ड्रॉ करेंगे तो प्रॉपरली ये थर्ड साइड को भी टच करेगा। ओके, परफेक्टली अगर ड्रॉ करेंगे तो ठीक है। आप अब जानते ही हैं कि किस तरह से ट्रायंगल ड्रॉ करना है और किस तरह से एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करना है, तो जो फेयर डायग्राम है, फेयर डायग्राम आप खुद बना सकते हैं। फोर्थ प्रॉब्लम यहाँ पर है कि ट्रायंगल एल एम एन, अब ट्रायंगल एल एम एन में एल एम सेवन पॉइंट टू और एम एन सिक्स पॉइंट फोर और एंगल एम दिया हुआ है। तो चलिए ये ड्रॉ कर लेते हैं। एल एम, एंगल एम की बात करें तो 105, तो थोड़ा ऑब्ट्यूस एंगल होगा, 105। एल एम एन और एम एन ये लेंथ दिया है हमें 6.4। तो आप अगर फेयर डायग्राम बना रहे हैं तो 7.2 लिया, 105 डिग्री एंगल लिया, लाइन ड्रॉ कर दी और उस पर हमने एक 6.4 सेंटीमीटर का आर्क कट कर दिया, फिर एल एन को ज्वाइन कर दिया, तो ये आपका ट्रायंगल एल एम एन बन गया। अब उसके बाद में इसका सरकम सेंटर कंसिडर करना है, तो आप कोई भी दो साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर लीजिए, जैसे इसका और इसका आपने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया तो वो कहीं यहाँ पर मीट कर रहा है, तो इसे सेंटर कंसिडर करेंगे और एक सर्कल ड्रॉ करेंगे तो वो आपका सरकम सर्कल हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है कि construct triangle D E F, जहाँ पर डी ई और ई एफ दोनों का लेंथ 6 है और एंगल एफ 45 डिग्री है, और फिर उसका सरकम सर्कल ड्रॉ करना है। सो डी ई ड्रॉ किया 6, फिर एंगल एफ दिया है 45 डिग्री, बट यहाँ पर देखेंगे आपने, चलिए ये एक हम ड्रॉ तो कर लेते हैं, फिर बाद में इसके बारे में डिस्कस करेंगे कि कैसे। डी ई एफ, ओके, सो यहाँ पर एंगल एफ, ये वाला एंगल आपको दिया है 45 डिग्री, बेस एंगल है नहीं आपके पास, ई एफ ये लेंथ भी आपको दिया है 60। तो क्योंकि ये लेंथ और ये लेंथ सेम है तो इसका अपोजिट एंगल ये और इसका अपोजिट एंगल ये दोनों बराबर होगा, तो ये 45 है तो ये एंगल भी आपका हो जाएगा 45 डिग्री। अब ट्रायंगल में ये 45, ये 45, 90, सो ये एंगल हो जाएगा आपका 90। ओके, तो पहले तो आपने क्या किया, आपने तीनों एंगल फाइंड आउट कर लिए। अब उसके बाद आप कोई भी साइड लीजिए, जैसे मान लेते हैं हम डी ई साइड ले लेते हैं, तो डी ई साइड यहाँ पर D E six, angle E हम देख रहे हैं, एंगल ई 90 डिग्री है तो ये 90 डिग्री और यहाँ पर भी 6, ठीक है। तो ये आपका एफ हो गया और फिर एफ और डी को ज्वाइंट कर दिया, तो ये डी ई एफ हो गया। फिर इसका हमें सरकम सर्कल बनाना है, तो सरकम सर्कल इसका अगर हम बनाएंगे तो वो जो सर्कल होगा उसका सेंटर कहीं ये हाइपोटेनस पे आएगा। आप परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कीजिए, यहाँ पर ड्रॉ किया, यहाँ पर ड्रॉ किया, तो ये ऐसे कुछ यहाँ पर मीट करेगा और फिर आपका सर्कल ये डी ई एफ से पास हो जाएगा। ये आप रेडियस कंसिडर करेंगे, जो भी पॉइंट है C C D, this will be radius, and by considering this as radius if you draw a circle it will pass through all the three points.
तो यहाँ पर कुछ मेन पॉइंट जो हमने इस चैप्टर में सीखे। पहला है कि incircle of triangle touches all sides of triangle from inside. दूसरा पॉइंट है for construction of incircle of triangle we have to draw bisector of any two angles of triangle. तो इन सर्कल आपको ड्रॉ करना है तो किसी भी दो एंगल का एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। Circumcircle of triangle passes through all the vertices of triangle. Circumcircle अगर ड्रॉ कर रहे हैं तो वो तीनों वर्टेक्स से पास होता है। For constructing the circumcircle of triangle we have to draw perpendicular bisector of any two sides of triangle. अगर हमें सरकम सर्कल कंस्ट्रक्ट करना है तो हम किसी भी दो साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। Circumcentre of an acute angle triangle lies inside the triangle. अब सरकम सेंटर एक्यूट एंगल ट्रायंगल है तो इनसाइड होगा, राइट एंगल ट्रायंगल है तो वो हाइपोटेनस का मिड पॉइंट होगा। अभी इसके लास्ट वाले प्रॉब्लम में डिस्कस किया था। और अगर कोई ऑब्ट्यूस एंगल होता है तो सरकम सेंटर आपको ट्रायंगल के आउटसाइड मिलता है, लेकिन इन सेंटर किसी भी तरह का ट्रायंगल होगा आपको हमेशा ट्रायंगल के अंदर ही मिलेगा। तो दो चीज़ें, सरकम सर्कल और इन सर्कल, ये आज का हमारा टॉपिक था। I hope सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आए हैं। सब आपको ड्रॉ करना है और जो बच्चे मेरे साथ कनेक्टेड हैं उन्हें ड्रॉ करके ये मुझे सेंड करना है, ठीक है। तो आपका होमवर्क ये होगा कि आप इसे ड्रॉ करिए और ड्रॉ करने के बाद में आप पीडीएफ बनाकर मुझे भेजिए, ठीक है। चलिए।